ये वीडियो स्पॉन्सर्ड है Wondershare Mockitt की तरफ से। हे गाइस, कैसे हो आप सब? मैं हूं निखिल और आज के इस वीडियो में हम लोग क्रिएट करेंगे पांच अलग-अलग graphic design concepts Photoshop use करके। सो आप लोग देख सकते हो कि इस वीडियो की जो लेंथ है वो है अराउंड 30 मिनट्स और ये वीडियो इसीलिए इतना लंबा है क्योंकि हम लोग जो पांचों डिज़ाइन कवर करेंगे इस वीडियो में वो अपने आप में यूनिक है, उनमें काफ़ी सारी अलग-अलग टेक्निक्स हम लोग सीखेंगे। तो I am sure आप लोग को ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी और I am sorry अगर ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा लंबी लगती है। वीडियो क्या इसे एक मिनी कोर्स कह सकते हो क्योंकि हम लोग इतने सारे अमेजिंग टेक्निक्स इस वीडियो में कवर करेंगे। तो मेरा जो एम है इस वीडियो का वो ये है कि कम से कम टाइम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करूँ, क्योंकि ऑब्वियसली हम लोग को वो एक एक दो दो तीन तीन घंटे की कोर्सेज देखना कभी-कभी बहुत बोरिंग हो जाता है और you know मुझे ऐसा लगता है कि टाइम इज़ मनी, तो इसलिए हम लोग कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें सीखने में फोकस करेंगे। तो इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करना। एम करते हैं 1000 लाइक्स का इस पर्टिकुलर वीडियो पे। मैंने आज से पहले 1000 लाइक्स का एम कभी नहीं रखा है, तो I am sure कि आप लोग ये भी हिट कर दोगे। तो येस, और अगर आप लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो यार सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो इसी के साथ चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पर है हम लोग photoshop के अंदर स्टार्ट करते हैं क्रिएट करके एक न्यू डॉक्यूमेंट। जो डॉक्यूमेंट का साइज़ होगा वो मैंने सेट किया है 2000 बाय 2000 पिक्सल्स, रिजोल्यूशन सेट है 300 पर और इसे मैं नाम दे दूंगा डिज़ाइन अंडरस्कोर ज़ीरो वन। ठीक है, क्लिक करेंगे क्रिएट पर और ये हमारा न्यू आर्ट बोर्ड है या डॉक्यूमेंट है। सो स्टार्ट करते हैं क्रिएट करना हमारा फर्स्ट डिज़ाइन, जो कि बहुत ही ईजी है और दिखने में बहुत ही ज़्यादा कूल लगता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, सिंपली मैं यहाँ जाऊँगा शेप लेयर टूल में और सिलेक्ट करूँगा एक एलिप्स टूल। एक सर्कल बनाएंगे इस तरीके से शिफ्ट और ऑल्ट होल्ड करके। फिर मैं यहाँ पर जाऊँगा फिल में और मैं एक ग्रेडियंट ऐड करूँगा। फिर जो डार्कर कलर है इसके लिए मैं सेट करूँगा एक अच्छा सा काइंड ऑफ डार्क पर्पल। अगर आप लोग जो भी कलर लेना चाहो ले सकते हो, मैं बस आ, मेरे हिसाब से यहाँ पर जो मुझे अच्छा लग रहा है कलर वो मैं ले लूँगा। सो यहाँ पर मैं इसे सेट करूँगा एक lighter kind of a pink colour पे। ठीक है, तो ये कलर मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब मुझे क्या करना है, सबसे पहले तो इसे रीनेम कर देते हैं। अगर आप एक अच्छे डिज़ाइनर हो तो आपको हमेशा अपने लेयर्स को रीनेम करना चाहिए। एनीवेज, मैं इसे नाम दे दूंगा सैम्पलर। ठीक है, एक न्यू लेयर क्रिएट करेंगे यहाँ पर जाकर और इसे हम नाम दे देंगे थ्री डी, जिस पर हम लोग वो थ्री डी डिज़ाइन क्रिएट करेंगे।
सबसे पहले मैं बैकग्राउंड को हाइड कर देता हूँ इस तरीके से, सिलेक्ट करूँगा सैम्पलर, यहाँ पर जाऊँगा और अगर मैं क्लिक करके होल्ड करूँ ब्रश टूल पे तो हमें कुछ और ऑप्शंस यहाँ पर देखने मिल जाता है। तो हमें इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है जो कि है मिक्सर ब्रश टूल। मैं इसे सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये ऑलरेडी इसने जो मेरा सर्कल है उसको सिलेक्ट कर लिया है। अगर ये नहीं कर रहा है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और क्लीन ब्रश करूँगा और फिर सिंपली इस सैम्पलर को सिलेक्ट कर दूँगा। ठीक है, जो इसकी प्रीसेट है उससे मैंने सेट किया, वो नॉर्मली कस्टम पे होगा तो उससे मैंने सेट किया है ड्राई हैवी लोड पे। ठीक है, तो ऑटोमेटिकली वो इसको सिलेक्ट कर देगा। बट फिर हमें क्या करना है, मैं इस थ्री डी लेयर को सिलेक्ट करूँगा, मेक श्योर करूँगा कि मिक्सर ब्रश टूल सिलेक्टेड हो और ब्रश को छोटा करूँगा ऑल्ट होल्ड करके और इस तरीके से मैं छोटा कर दूंगा ताकि वो जो ब्रश है वो हमारा सर्कल की साइज़ का ऑलमोस्ट हो जाए कुछ इस तरीके से। ठीक है, और फिर मैं इसके ऊपर रखकर ऑल्ट होल्ड करूंगा जिससे ये सैम्पल पिकर टूल आ जाएगा। इसमें पिक कर लूँगा इस सैम्पल को, तो यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो सैम्पल है वो पिक हो चुका है। फिर मैं इसे बंद कर सकता हूँ और अब थ्री डी लेयर सिलेक्ट करके मैं इसे जिस भी वे में चाहूँ उस तरीके से यूज़ कर सकता हूँ। ये बहुत ही अच्छा सा एक डेप्थ हमें मिल जाएगा। और एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखनी है कि यहाँ पर जो इसका स्मूथनेस है इस ब्रश ब्रश का वो मैंने सेट किया हुआ है 80 पे। अब जो स्मूथनेस जितना ज़्यादा होगा उतना ये थोड़ा हैवी होगा। अगर मैं इसे कम कर दूँ, जैसे 10% कर दूँ, तो ये ब्रश काफ़ी लाइट होगा बट वो स्मूथ नहीं होगा इतना। ठीक है, तो वो एक चीज़ हमें ध्यान रखनी है। तो मैं प्रेफर करता हूँ इसको 80% पे रखना। फिर अब मैं इसे जिस भी तरीके से चाहूँ उस तरीके से यूज़ करके इसका एक अच्छा सा शेप बना सकता हूँ। तो सबसे पहले आर्ट बोर्ड को छोटा कर लूँगा और यहाँ पर मैं इस तरीके से इसे ड्रैग कर सकता हूँ। सो आप लोग देख सकते हो ये काफ़ी हैवी हो जाता है, बट ठीक है, हमें थोड़ा पेशेंस के साथ काम करना है और आराम से हम अपना डिज़ाइन बना लेंगे इस तरीके से। अब अगर आपको लगता है कि आपका जो डिज़ाइन आया है वो अच्छा नहीं दिख रहा है या आप उससे सेटिस्फाई नहीं हो तो हमेशा आप कंट्रोल जेड कर सकते हो अंडू करने के लिए, और मैं फिर से इसे क्रिएट करूँगा। तो इस बार मैं कुछ इस तरीके से इसे लेके जाऊँगा। बूम, ये मुझे काफ़ी बेटर लग रहा है। सो, यहाँ पर मैं सेटिस्फाइड हूँ इस डिज़ाइन से। अब एक चीज़ मुझे यहाँ पर करनी है कि ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ दिख रहा है, तो इसमें मुझे हल्का सा एक ग्रंज ऐड करना है या नॉइज़ ऐड करना है। तो उसके लिए सिंपली मैं यहाँ पर जाऊँगा, एक न्यू लेयर क्रिएट करूँगा, इससे मैं नाम दे देता हूँ नॉइज़। ठीक है, और जो बैकग्राउंड कलर है उसमें ब्लैक कर दूंगा। कंट्रोल डिलीट प्रेस करके वो बैकग्राउंड कलर मैं इस लेयर पे अप्लाई कर दूंगा। फिर मैं जाऊँगा फिल्टर में नॉइस और ऐड नॉइस। सो हम लोग अराउंड एट, एट परसेंट की नॉइज़ ऐड करेंगे, प्रेस करेंगे ओके, और फिर ब्लेंडिंग मोड में जाके इसे सेट कर देंगे स्क्रीन पे। इससे हमें काफ़ी हल्की सी एक नॉइज़ आ जाएगी हमारे कंप्लीट डिज़ाइन पर, जो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है। अब यहाँ पर और एक चीज़ मुझे करनी है, वो है एक अच्छी हाईलाइट क्रिएट करना है इस पर्टिकुलर शेप पे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, बट मुझे लगता है कि जब हम हाईलाइट क्रिएट करते हैं किसी भी, अ, थ्री डी ऑब्जेक्ट पर, तो वो उसमें ज़्यादा डेप्थ आ, आ जाती है और वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है। तो उसे क्रिएट करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। मैं इस लेयर को सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पर जाऊँगा और पेन टूल सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पर जाकर मैं इसे सेट कर दूँगा पाथ पे, और फिर सिंपली मैं पेन टूल यूज़ करके इस तरीके से यहाँ पर एक शेप बना दूंगा। मैं अब थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ ताकि वीडियो थोड़ा छोटा रहे, बट आप लोग अपना टाइम लेके आराम से कर सकते हो। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर, अम, सेट कर दूंगा, ठीक है। और फिर मैं इसे रैंडमली इस तरीके से कंप्लीट कर दूंगा। राइट क्लिक करके सिलेक्ट करूंगा मेक सिलेक्शन, ठीक है। इसे मैं सेट कर दूंगा ओके पर। एक न्यू लेयर क्रिएट करूंगा, बी प्रेस करूंगा और मेक श्योर करूंगा कि ब्रश टूल सिलेक्टेड हो, और एक सॉफ्ट ब्रश सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से। यहाँ से कलर पिक विप कर लूँगा और इससे मैं एक लाइटर टोन में सेट कर दूंगा इस तरीके से, काफ़ी बड़ा कर लूँगा और यहाँ पर इस तरीके से एक हाईलाइट क्रिएट करूँगा। तो अगर मैं अगर कंट्रोल डी प्रेस करूँ डी सेलेक्ट करने के लिए, तो आप लोग देख सकते हो कि हमें ये काफ़ी अच्छी सी एक हाईलाइट मिल जाती है। और फिर मैं जाऊँगा फिल्टर में ब्लर और इस पर ऐड करेंगे एक हल्का सा गाउशियन ब्लर, इतना ज़्यादा नहीं, अराउंड टू परसेंट या अराउंड टू पॉइंट एट पिक्सल्स का काफ़ी एक अच्छा लुक हमें मिल जाएगा। सो, इस तरीके से ये एक ऑप्शनल स्टेप है, बट आई थिंक ये काफ़ी कूल लगता है। अगर आप लोग चाहो तो इसे ऐसे ही रख सकते हो या तो एक हाईलाइट भी ऐड कर सकते हो। आप ब्लेंडिंग मोड्स भी यहाँ पर चेंज कर सकते हो, फॉर एग्जांपल सॉफ्ट लाइट पे रख सकते हो, जिससे ये और भी ज़्यादा अच्छा दिखेगा आई गेस। एंड फिर फाइनली हम लोग टेक्स्ट टूल सेलेक्ट करके हमें जो भी टेक्स्ट यहाँ पर ऐड करना है वो हम ऐड कर देंगे। तो मैं टाइप करता हूँ फ्लूइड शेप, ठीक है। यहाँ पर जाकर मैं इसे थोड़ा बड़ा कर दूंगा और जो फॉन्ट मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है न्यू मॉन्ट्रियल, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग फॉन्ट है, फ्री फॉन्ट है आई गेस, और यस बहुत ही ऑसम है। हेल्वेटिका का एक अच्छा अल्टरनेटिव फॉन्ट इसे हम लोग बोल सकते हैं। थोड़ा छोटा कर दूंगा इस तरीके से एंड बूम, हमारा जो डिज़ाइन है ये एक्चुअली काफ़ी एब्स्ट्रैक्ट सा डिज़ाइन है लिक्विड ग्रेडियंट शेप्स का, बट आई थिंक ये बहुत ही ज़्यादा कूल दिखता है। और ये तो बस एक एग्जाम्पल था, आप लोग अपने हिसाब से अपने टाइप की शेप्स बना सकते हो अपने आइडियाज़ यूज़ करके। अगेन अब इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आज के इस वीडियो की जो स्पॉन्सर है Wondershare Mockitt, उनके बारे में आप लोगों को बताना चाहता हूँ। Wondershare Mockitt एक क्लाउड बेस्ड डिज़ाइन टूल है जिसे यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। इसका जो इंटरफेस है वो काफ़ी सिंपल है, जिसकी वजह से कोई भी ईजिली इसे यूज़ करना सीख सकता है।
क्योंकि ये एक क्लाउड बेस्ड टूल है, आपकी पूरी टीम मिलकर कोई भी प्रोजेक्ट पर एक साथ बैठकर काम कर सकती है। अगर आप लोग ऑलरेडी एक डिज़ाइनर हो तो आपके लिए Mockitt यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाएगा, क्योंकि इसके टूल काफ़ी फेमिलियर है बाकी सभी डिज़ाइन टूल्स से। Mockitt में काफ़ी सारे ऐसे भी टूल्स है जिससे कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन क्रिएट करना काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है। सो अगर आप लोग इसके बारे में और डिटेल में जानना चाहते हो तो मैंने लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो इसी के साथ चलिए अब आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट डिज़ाइन की ओर। सो, इस डिज़ाइन में मैं एक इमेज यूज़ करने वाला हूँ एक स्पोर्ट्स प्लेयर का। आप लोग जो भी प्लेयर का इमेज लेना चाहते हो वो ले सकते हो। यहाँ पर मैं इस बास्केटबॉल प्लेयर का इमेज ले रहा हूँ। ठीक है, आप लोग चाहो तो अपना फेवरेट कोई स्पोर्ट्समैन जैसे विराट कोहली हो गया या कोई भी रोनाल्डो हो गया, उनका इमेज ले सकते हो। तो चलिए सबसे पहले एक बैकग्राउंड क्रिएट करते हैं। उसे क्रिएट करने के लिए मैं एक सॉलिड कलर यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, ब्लैक कलर का, या जो भी कलर आपको लेना चाहो आप ले सकते हो। और फिर मैं जाऊँगा एफएक्स में और इस पर एक ग्रेडियंट ओवरले ऐड करूँगा। ठीक है, ग्रेडियंट ओवरले का स्टाइल जो होगा वो सेट होगा रेडियल पे। और फिर मैं ब्लू कलर की जगह पे यहाँ पर एक अच्छा सा ग्रे कलर लूँगा और यहाँ पर मैं अच्छा सा एक ब्लैक कलर ले लूँगा। इतना नहीं, थोड़ा सा ग्रे स्टोन में ही हम लोग इसे ब्लैक रखेंगे, जो कि काफ़ी अच्छा लुक देता है। जो ग्रे है वो बहुत ज़्यादा लाइट है मुझे लग रहा है, थोड़ा सा मैं डार्क कर दूंगा इसे इस तरीके से। ठीक है, और पोजीशन अगर हम लोग देना चाहो जहाँ पे भी हम लोग दे सकते हो, तो मैं इस प्लेयर के एग्जैक्ट यहाँ पर इसे प्लेस कर दूंगा, प्रेस करूँगा ओके, तो ये काफ़ी अच्छा लुक हमें मिल जाता है। फिर सिलेक्ट करेंगे टेक्स्ट टूल और जो भी हमें टेक्स्ट टाइप इन करना है वो टेक्स्ट टाइप कर सकते हो। सो मैं टाइप करूँगा लेकर्स, ठीक है। और जो फॉन्ट मैं लूँगा वो होगा बेबिस न्यू प्रो, जो एक बहुत ही ऑसम फॉन्ट है। सो हम लोग लेंगे बेबिस बोल्ड, इसे मैं बड़ा कर दूंगा इस तरीके से और एंटर करके मैं इसे इटैलिक कर दूंगा और शायद थोड़ा सा और बड़ा। ठीक है, तो ये काफ़ी एक अच्छा लुक दे रहा है। मैं इसे प्लेस कर दूंगा पीछे हमारे प्लेयर के। अब यहाँ पर मैं जो भी कलर लेना चाहूँ वो बेसिकली ले सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर जाकर सिंपली एक बहुत ही अच्छा सा ग्रीन कलर लूँगा। ठीक है, फिर मैं इसे प्रेस करूँगा कंट्रोल जे डुप्लीकेट करने के लिए, इसे इस प्लेयर के ऊपर रख दूंगा। फिल जो है उसे मैं सेट कर दूंगा ज़ीरो पे, जाऊंगा एफएक्स में और ऐड करूंगा एक स्ट्रोक। फिर मैं इसे एक्चुअली रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ। फिर इसका जो पोजीशन है उसे मैं सेट कर दूंगा आउटसाइड पे। जो साइज़ हम लोग रखेंगे अराउंड थ्री पिक्सल्स, क्लोज हो गया। और जो कलर है वो मैं लूँगा इसी टेक्स्ट का कलर, जो कि एक बहुत ही अच्छा हमें लुक मिल जाता है। और ब्लेंडिंग मोड सेट है नॉर्मल पे, फिल टाइप है कलर पे, everything else looks good, maybe around four I guess, four थोड़ा ज़्यादा बेटर लग रहा है। ठीक है, so that is looking good I think. Yup.
फिर मैं जाऊंगा और इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करूंगा, जाऊंगा इफेक्ट्स में और ऐड करेंगे एक ग्लो, आउटर ग्लो, ठीक है। ऑलरेडी uh, मैंने कुछ प्रॉपर्टी यहाँ पर सेट की थी तो आप देख लेते वो है क्या। सबसे पहले ब्लेंडिंग मोड जो है वो सेट है स्क्रीन पर, ओपेसिटी सेट है टेन परसेंट पर, नॉइज सेट है ज़ीरो पे, बट एक्चुअली मैं नॉइज दूंगा अराउंड थ्री परसेंट की। एंड जो कलर सेट है वही सेम कलर जो हम लोग ने यहाँ पर सिलेक्ट किया था। स्प्रेड जो है वो सेट है ज़ीरो पे, साइज सेट है वन सेवेंटी, राउंड फिगर कर देते हैं, रेंज सेट है फिफ्टी नाइन पर और या दैट लुक्स गुड, हिट करेंगे ओके। सो बेसिकली हमारा डिज़ाइन तो रेडी है, बट यहाँ पर और एक चीज़ करेंगे हम लोग जिससे पूरा जो कंप्लीट कॉम्पोजिशन है वो अच्छे से एक दूसरे के साथ ब्लेंड हो जाएगा। सो, उसे करने के लिए हमें क्या करना है, एक न्यू लेयर क्रिएट करेंगे। इसे मैं नाम दे दूंगा लाइट। इसे मैं प्लेस करूंगा हमारे प्लेयर के ऊपर। ऑल्ट होल्ड करके इसे क्लिपिंग मास्क कर देंगे इस तरीके से। आप लोग राइट क्लिक करके भी क्लिपिंग मास्क सेलेक्ट कर सकते हो। और फिर मैं ब्रश टूल सेलेक्ट करूंगा, बी प्रेस करके मेक श्योर करना है कि ब्रश टूल सिलेक्टेड हो। और यहाँ से मैं यही कलर को पिक विप कर लूँगा ऑल्ट प्रेस करके, और सिंपली हमारा जो प्लेयर है उस पर इस तरीके से क्लिक करके लाइट ऐड कर दूंगा ताकि ऐसा लगेगा कि वो लाइट जो है वो टेक्स्ट से आ रही है, ठीक है। और फिर सिंपली इसका जो ब्लेंडिंग मोड है वो हम सेट कर देंगे सॉफ्ट लाइट पर। अब फिल जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंटेंस लग रही है तो मैं उससे अराउंड सिक्सटी परसेंट पे सेट कर देता हूँ, जिससे हर एक चीज़ आप लोग देख सकते हो बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाएगी। तो मैं चाहूँ तो बॉल पे भी थोड़ा और, और यहाँ पर भी थोड़ा और इस तरीके से ऐड कर सकता हूँ। और फाइनली यहाँ पर मैं ऐड कर दूँगा कुछ हाइलाइट्स ऐसे ही, जिससे पूरे डिज़ाइन को एक हल्का सा इंटरेस्टिंग लुक मिल जाएगा और हर एक चीज़ आपस में अच्छे से ब्लेंड हो जाएगी। And that is how you can create this particular design. तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हमारे थर्ड डिज़ाइन की ओर। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एक सॉलिड कलर क्रिएट करके जो कि हमारा बैकग्राउंड होगा। फिर मैं सेलेक्ट करूंगा टेक्स्ट टूल और जो भी टेक्स्ट मुझे यहाँ पर टाइप इन करना है वो मैं टाइप कर सकता हूँ। सो मैं टाइप करूँगा स्ट्रिंग्स। सेंटर में इस तरीके से रख दूंगा, जो कर्निंग है मैं थोड़ी सी बढ़ा दूंगा इस तरीके से, और फिर सेंटर में हमारे टेक्स्ट को प्लेस कर देंगे। अब हमें सिंपली क्या करना है, जो टेक्स्ट के एजेस है ना या कॉर्नर्स है वहाँ से शेप्स क्रिएट करना है रैंडमली काफ़ी। तो फॉर एग्जांपल मैं पेन टूल सेलेक्ट करूँगा इस तरीके से, फिर यहाँ पर जाकर मेक श्योर करूँगा कि ये शेप पे हो और जो भी फिल कलर हमें सेट करना है हम लोग बाद में चेंज कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं रखूँगा वाइट पर, जूम इन करूँगा काफ़ी, यहाँ पर क्लिक करूँगा इस तरीके से, और फिर मैं रैंडमली जिस भी पोजीशन में मुझे शेप क्रिएट करना है मैं वहाँ पर इसे इस तरीके से ऐड करूँगा, जूम करूँगा और फिर से यहाँ पर ऐड करूँगा and boom, it's that simple. अब यहाँ पर जैसे ये शेप कट हो रहा है तो इसे फिक्स करने के लिए मैं ए प्रेस करूँगा या यहाँ पर जाकर simply direct selection tool select करूँगा और यहाँ पर इस तरीके से इसे स्ट्रेच कर लूँगा।
और यही सेम मेथड यूज़ करके मैं बाकी सभी टेक्स्ट के लिए भी शेप्स क्रिएट कर लूँगा। तो इस तरीके से यहाँ पर जाऊँगा, जूम आउट करूँगा और इस बार मैं यहाँ पर या चलिए इस तरीके से एक शेप क्रिएट कर दूँगा। एंड that's it. Basically यही कंप्लीट आइडिया है इस इस डिज़ाइन को बनाने के लिए। काफ़ी सिंपल है और इसे बनाने की इंस्पिरेशन एक्चुअली मुझे पिंटरेस्ट आई थी, जहाँ पर इसे बहुत ही अच्छे वे में लोगों ने यूज़ किया है। तो इट डिपेंड्स ऑन क्या टेक्स्ट आप लेते हो। अगर आपका टेक्स्ट कुछ अलग है, स्ट्रिंग्स के जगह में भी मोशंस है, तो you know आपका डिज़ाइन काफ़ी अलग बनेगा। तो अब मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूँगा ताकि बेसिकली आपको टेक्निक तो पता चल गई है, ताकि आपको पूरा प्रोसेस ना देख के आपका टाइम वेस्ट ना हो बेसिकली। एंड बूम, हमने जो कंप्लीट शेप्स थे वो क्रिएट कर लिए है। अब आगे बढ़ के हम इसे कलर्स देंगे। सिंपली मैं टेक्स्ट को पहले तो टेक्स्ट को सिलेक्ट करूँगा, एक एक टेक्स्ट सेलेक्ट करके उन्हें कलर ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पर जाकर मुझे जो भी कलर्स यूज़ करना है मैं अपने हिसाब से इसमें कलर्स जो है वो ऐड कर दूँगा। तो यहाँ पर जाकर इसे मैं सेट कर दूँगा एक अच्छे ब्लू कलर पे, एन को सेट कर दूँगा एक अच्छे येलो कलर पे सेट कर देते हैं, और फिर एस को मैं सेट करूँगा एक काइंड ऑफ पर्पल कलर पे सेट कर दूँगा। ठीक है, अब शेप्स को भी उसी तरह मैं कलर दूंगा। सिंपली इस पर डबल क्लिक करूंगा और पिक करूंगा कलर्स उनके पर्टिकुलर अल्फ़ाबेट्स से इस तरीके से। इसे सेलेक्ट कर लेंगे और इसे भी रेड कर दूंगा। फिर आर के जो शेप्स है उससे सेलेक्ट करके मैं ब्लू कर दूंगा इस तरीके से। फिर एन की शेप को येलो कर देंगे। ऑलराइट, हमने कलर्स भी ऐड कर दिए हैं। अब सेकंड चीज़ हमें करनी है कि कुछ ड्रॉप शेडोज ऐड करने हैं। सिंपली इस शेप को मैं सेलेक्ट करूंगा, जाऊंगा इफेक्ट्स ड्रॉप शेडो में और बस नॉर्मल पे रखे, ब्लैक पे रखे हम इस तरीके से एक ड्रॉप शेडो ऐड कर देंगे, जिससे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो एक अच्छी डेप्थ आ जाएगी पूरे सीन में। सिंपली मैं राइट क्लिक करूँगा, कॉपी लेयर स्टाइल्स और सभी शेप्स को सिलेक्ट करके पेस्ट लेयर स्टाइल कर दूंगा इस तरीके से। तो हर एक में एक अच्छा डेप्थ हमें मिल जाएगा। और फाइनली मैं एक न्यू लेयर क्रिएट करूँगा, इससे मैं नाम दे दूंगा डार्क।
या जो भी आप नाम देना चाहो। इसे मैं सेट कर दूंगा ओवरले पे, बी प्रेस करके ब्रश टूल सेलेक्ट करूंगा और बड़ा कर दूंगा इस तरीके से। जो कलर है वो मैं ब्लैक ही रहूँगा और इस तरीके से कॉर्नर्स में जो है वो पेंट कर दूंगा, तो इससे अच्छी हमें एक डेप्थ मिल जाएगी कॉर्नर्स में। और फाइनली आप चाहो तो कुछ और टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर मेरा जो फाइनल डिज़ाइन था मैंने यहाँ पर कुछ और टेक्स्ट भी ऐड किए हैं इस तरीके से, तो आप लोग उन्हें भी ऐड कर सकते हो। It's that easy. तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं हमारे फोर्थ डिज़ाइन की ओर। ऑलराइट, सो इस डिज़ाइन के लिए मैं सबसे पहले एक बैकग्राउंड क्रिएट करूँगा। यहाँ पर जाऊँगा सॉलिड कलर और एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड हम ऐड कर देंगे। अब इस डिज़ाइन को बनाने के लिए एक्लिप्स टूल सिलेक्ट करेंगे। जो स्ट्रोक है उसे हम लोग रखेंगे around three pixels, doesn't really matter. और इस पर मैं ग्रेडियंट ओवरले यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर एक्चुअली मैंने ऑलरेडी एक ग्रेडियंट क्रिएट किया हुआ है जो मैं यूज़ कर सकता हूँ। जैसे कि जो फर्स्ट कलर है वो एक लाइट ब्लू कलर है, आप लोग चाहो तो ये सेम कोड यहाँ से you know copy कर सकते हो। और जो सेकंड कलर है वो है पर्पल कलर, तो अगेन आप लोग यहाँ से ये कोड एक्चुअली यूज़ कर सकते हो। और इस ग्रेडियंट मेक श्योर करना है कि वो ग्रेडियंट सिलेक्टेड हो और इस तरीके से मैं एक सर्कल शेप बना दूंगा। अब जो फिल है उसे मैं रखूँगा नन पे, हमें सिर्फ और सिर्फ स्ट्रोक चाहिए। और जो स्ट्रोक की प्रॉपर्टीज़ है वो मैं शायद अराउंड फाइव पिक्सल्स कर दूंगा, तो हमें कुछ इस तरीके का एक स्ट्रोक मिल जाएगा। अब सिंपली मैं कंट्रोल जे करूँगा, पहले तो मैं कंट्रोल टी प्रेस करूँगा, इसे थोड़ा छोटा कर लेंगे इस तरीके से। कंट्रोल जे प्रेस करेंगे डुप्लीकेट करने के लिए, कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और फिर इसे मैं इस तरीके से बड़ा कर दूंगा। और फिर मैं कुछ डुप्लीकेट्स बनाऊंगा इसी तरह, कंट्रोल जे कंट्रोल टी। ठीक है, तो हमने इस तरीके का एक शेप बना लिया है। अब इन सभी शेप्स को मैं सेलेक्ट करूंगा, कंट्रोल जी प्रेस करूंगा ग्रुप करने के लिए, इसे मैं नाम दे देता हूँ शेप्स। कंट्रोल जे प्रेस करके इसका एक डुप्लीकेट बना लेंगे, इसे हाइड करेंगे और फिर राइट क्लिक करेंगे और कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लेंगे। ठीक है, फिर मैं इसे सेलेक्ट करूंगा, जाऊंगा फिल्टर और one of my favourite tool that is the liquify. All right, so यहाँ पर हमारा शेप है। अब मैं बहुत ही रैंडमली कुछ you know इस तरीके का एक डिज़ाइन बना लूँगा, बहुत ही बिना प्लान किए बेसिकली, बहुत ही रैंडमली मैं इस तरीके का एक शेप यहाँ पर बना लेता हूँ, काफ़ी एब्स्ट्रैक्ट सा, क्योंकि ये मेनली एक एब्स्ट्रैक्ट डिज़ाइन है इस तरीके से। सो ये मुझे सही लग रहा है I guess. और जो अगर अगर आप लोग चाहो तो ये सेम प्रॉपर्टीज़ यूज़ कर सकते हो, जो कि साइज़ है वन एट वन थ्री पे, प्रेशर है सिक्सटी नाइन पे और डेंसिटी है ट्वेंटी फाइव पर। बट मैं सजेस्ट करूँगा कि आप लोग अपने हिसाब से एक रैंडम शेप क्रिएट करो, अपने हिसाब से साइजेस लो और you know create करो एक बहुत ही यूनिक शेप। ओके, ये हमारा शेप रेडी हो चुका है। अब मैं कंट्रोल जे प्रेस करके इसका एक डुप्लीकेट बना लूँगा, सिलेक्ट करूँगा पीछे वाले शेप को, जाऊँगा फिल्टर ब्लर और ऐड करूँगा एक गॉसियन ब्लर। सिंपली मैं इसे बढ़ा लूँगा थोड़ा सा, I guess That is looking much better. इससे क्या होता है, पूरे डिज़ाइन को एक काइंड ऑफ अ ग्लोइंग सा लुक मिल जाएगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। आई गेस थोड़ा और बना लेंगे, uh, काफ़ी कम लग रहा है मुझे। Okay, that is looking good. बहुत ही अच्छा सा एक लुक हमें मिल जा रहा है। और जो बैकग्राउंड कलर है उसको मैं एक डार्क ब्लू सा कलर पे सेट कर दूंगा आई गेस, इस तरीके से, ठीक है। फिर मैं इन दोनों ही शेप्स को सिलेक्ट करूंगा, कंट्रोल जी करके ग्रुप कर लूँगा और इसे मैं नाम दे देता हूँ मेन शेप, ठीक है। और एक्चुअली मैं राइट क्लिक करके इसे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट भी कर सकता हूँ। फिर मैं इसे जहाँ भी चाहूँ वहाँ पर प्लेस करके अपना डिज़ाइन बना सकता हूँ। तो सिंपली मैं इसे यहाँ पर प्लेस करूँगा, कंट्रोल टी प्रेस करके इसको थोड़ा बड़ा कर लेंगे इस तरीके से यहाँ पर। और फिर मैं इसे एक लेयर मास्क क्रिएट करूँगा, मेक श्योर करूँगा कि फोरग्राउंड कलर जो है वो ब्लैक हो, बी प्रेस करूँगा ब्रश टूल सेलेक्ट करने के लिए। और जहाँ पर भी ये लाइन इस, इस आर्ट वर्क से बाहर, इस आर्ट बोर्ड से बाहर जा रही है, उससे मैं इरेज कर दूंगा इस तरीके से। एक kind of a shadow create कर लूँगा जिससे इस पूरे शेप में ना एक अच्छी सी अपने आप ही एक डेप्थ क्रिएट हो जाएगी, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और सबसे बेस्ट चीज़ ये है कि मैं इस शेप को डुप्लीकेट कर सकता हूँ कंट्रोल जे प्रेस करके, और कंट्रोल टी प्रेस करूँगा, इसे थोड़ा छोटा कर सकता हूँ और इस तरीके से मैं रख सकता हूँ। अगर चाहूँ तो इसे रोटेट भी हम कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा सा लुक आ जाएगा you know. And uh, फिर अगेन बी प्रेस करेंगे और जहाँ पर भी मुझे चाहिए वहाँ से मैं इरेज कर लूँगा, और एक्स प्रेस करके जहाँ पर मुझे फिर से इन्हें लाना है वहाँ पर मैं फिर से लेके आ सकता हूँ। बट इसकी जो ओपेसिटी है वो मैं थोड़ी कम रखूँगा इस तरीके से। फिर मैं इसका और एक डुप्लीकेट बना लूँगा और यहाँ पर ड्रैग करूँगा, यहाँ पर इस तरीके से प्लेस करेंगे ताकि हमारा जो कंप्लीट कॉम्पोजिशन है वो थोड़ा सा बैलेंस दिखे। और इसे रोटेट कर देंगे, थोड़ा सा छोटा कर देंगे एंड बूम, हमारा जो कॉम्पोजिशन है वो रेडी है। अब फाइनली हम जो भी हमें टेक्स्ट यहाँ पर ऐड करना है वो ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं टेक्स्ट टूल सिलेक्ट करूँगा और चलिए टाइप करते हैं टेक्स्ट जो हमें टाइप करना है। फॉन्ट मैं यहाँ पर जो यूज़ करूँगा वो होगा हेल्वेटिका। ऑल राइट, इसे मैं सेट करूँगा माइनस ट्वेंटी पर और इसे इटैलिक कर देंगे। और फाइनली एक अच्छा लुक क्रिएट करने के लिए मैं सिंपली इसे डुप्लीकेट करूँगा कंट्रोल जे प्रेस करके। जो सेकंड टेक्स्ट है उसका जो फिल है उसे हम ज़ीरो पे सेट कर देंगे, जाएंगे एफएक्स में और ऐड करेंगे एक स्ट्रोक।
इस बार इस स्ट्रोक को मैं रखूँगा एक ग्रेडियंट कलर पे, ठीक है। फिर हम, हमने जो ग्रेडियंट यहाँ पर यूज़ किया था इस पर्टिकुलर डिज़ाइन के लिए, वो ही हम लोग same kind of exact colour use करेंगे। तो मैं सिंपली से पर्पल पे सेट कर दूंगा इस तरीके से, प्रेस करेंगे ओके। जो साइज़ उसे थ्री पे सेट कर दूंगा, प्रेस करूंगा ओके पर, और फिर सिंपली मैं इसे पीछे इस तरीके से मूव कर लूँगा, एरोज यूज़ करके मैं एक्चुअली इसे प्लेस कर देता हूँ। सो इससे हमारा जो टेक्स्ट है वो अच्छे से हाईलाइट होगा और ऑल इन ऑल हमें एक बहुत ही अच्छी लुक मिल जाएगी। फाइनली मैं एक न्यू लेयर क्रिएट करूँगा, इससे मैं नाम दे देता हूँ लाइट। बी प्रेस करूँगा ब्रश टूल सेलेक्ट करने के लिए। फिर हम चाहे तो same again blue colour select कर सकते हैं यहाँ से, और यहाँ पर मैं कुछ लाइट्स के इस तरीके से ओवरलेज ऐड कर दूंगा, जिससे पूरा जो डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा दिखेगा बेसिकली इस तरीके से। बस अगर आप लोग चाहो तो इसकी जो फिल है वो कम कर सकते हो थोड़ा सा हल्का। और फाइनली हमारा जो डिज़ाइन है वो रेडी हो चुका है। आप लोग चाहो तो इसमें और टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हो। तो चलिए फाइनली आगे बढ़ते हैं हमारे फिफ्थ डिज़ाइन की ओर, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग और काफ़ी ट्रेंडी स्टाइल है, जो कि है ग्लासमॉर्फिज्म। ऑलराइट, सो इस डिज़ाइन को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हम लोग अगेन एक बैकग्राउंड क्रिएट करेंगे, एक अच्छा सा ब्लैक बैकग्राउंड, और फिर मैं एक यहाँ पर जाकर रेक्टेंगल क्रिएट करूँगा। जो स्ट्रोक है उसे मैं सेट कर दूंगा ज़ीरो पर, जो फिल है उसे सेट कर देते हैं वाइट पर, और सेंटर से इस तरीके से एक रेक्टेंगल हम लोग बना लेंगे। फिर जो कॉर्नर्स है उसे मैं थोड़े से राउंडेड कर दूंगा, और बेसिकली मैं इस डिज़ाइन में आपको टेक्निक पता चल जाएगी ग्लासमॉर्फिज्म डिज़ाइन बनाने की, तो आप इसे अपने वे में यूज़ करके अपने स्टाइल में इसे बना सकते हो। ऑलराइट, सो ये हो गया हमारा मेन शेप। अब जो बैकग्राउंड कलर्स है वो मैं ऐड करूँगा, तो सिंपली यहाँ जाकर एलिप्स टूल सेलेक्ट करूँगा और एक सर्कल बनाऊंगा इस तरीके से, और इससे मैं एक अच्छा सा काइंड ऑफ कलर दे देता हूँ dark pink type. Alt hold करके मैं इसका एक डुप्लीकेट बना लूँगा और इससे मैं कलर दे दूंगा एक अच्छा सा purplish colour, kind of like this. फिर और एक डुप्लीकेट बनाऊंगा, इसे यहाँ पर रखूँगा, इससे मैं कलर दे दूंगा एक अच्छा सा ब्लूइश टोन, और एक डुप्लीकेट यहाँ पर, और इससे मैं दे दूंगा एक अच्छा सा ग्रीन टोन। ठीक है, अब मैं इसकी जो साइजेस है वो बढ़ा दूंगा ताकि सब कुछ थोड़ा सा एब्स्ट्रैक्ट लगे। सेम चीज़ मैं यहाँ पर ब्लू के साथ करूँगा, कंट्रोल टी प्रेस करूँगा, इसे बड़ा कर दूंगा। ठीक है, तो मैंने इस तरीके से इन्हें प्लेस कर दिया है। अब इन सभी शेप्स को मैं सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल जी प्रेस करके इन्हें ग्रुप कर लूँगा, इन्हें नाम दे देते हैं शेप्स। कंट्रोल जे प्रेस करेंगे डुप्लीकेट बनाने के लिए, इसे मैं बंद कर दूंगा और राइट क्लिक करके इन्हें कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लेंगे, ठीक है। फिर इन्हें मैं नीचे प्लेस करूंगा इस शेप के, जाऊंगा फिल्टर, ब्लर और गाउसियन ब्लर। अब इसे मैं जितना चाहूँ उतना ब्लर इसमें ऐड कर सकता हूँ ताकि एक ग्रेडियंट सा लुक हमें मिल जाए यहाँ पर, ठीक है। प्रेस करूँगा ओके, इसका एक डुप्लीकेट बना लेंगे, कंट्रोल जे प्रेस करके इसे ऊपर मूव कर लेंगे इस शेप के और राइट क्लिक करके इसे कर दूंगा मैं क्रिएट क्लिपिंग मास्क। अब मुझे क्या करना है, सिंपली मैं यहाँ पर जाऊँगा और इस ग्रेडियंट ब्लर को काफ़ी ज़्यादा बड़ा कर दूंगा या काफ़ी इंटेंसिटी जो है वो मैं काफ़ी बढ़ा दूंगा इस तरीके से, और ये हमें बहुत ही अच्छा सा एक ग्लास मॉर्फिज्म सा लुक मिल जाता है। अब यहाँ पर और एक चीज़ हमें करनी है कि जो एजेस है उसको एक अच्छा सा हाईलाइट ऐड करना है। तो इसके लिए मैं सिंपली इस पर डबल क्लिक करूँगा जिससे ये ब्लेंडिंग ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। बेवल एंड एम्बॉस ऐड कर देंगे। जो बेवल एंड एम्बॉस की सेटिंग है आप लोग देख सकते हो, जो इनर बेवल पे सेट है, स्मूथनेस पे सेट है और डेप्थ जो है वो 80 पे है, साइज 4 पे है, जो एंगल है 90 पर है, एल्टीट्यूड 30 पर है और बाकी तो नॉर्मल है, बस हाईलाइट और शेडो दोनों ही सेट है वाइट पर। आप लोग चाहो तो डेप्थ बढ़ा सकते हो जिससे ये काफ़ी ज़्यादा इंटेंस इस तरीके से हो जाएगा। सॉफ्टन बढ़ाओगे तो ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा, जो कि ठीक है। साइज़ तो हम इतना ही रखेंगे, ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे। That looks good. Hit करेंगे ओके। फिर मैं प्रेस करूँगा कंट्रोल जे और इसको मैं बंद कर दूंगा। इसको सबसे ऊपर हम लोग इस तरीके से रख देंगे, ठीक है। जो फिल है उससे मैं सेट कर दूंगा ज़ीरो पर और फिर मैं जाऊंगा एफएक्स में और ऐड करूंगा एक इनर, इनर शेडो। तो इससे क्या होता है कि हमें एजेस पे बहुत ही अच्छी से हाईलाइट मिल जाती है। जो ब्लेंडिंग मोड है वो सेट है नॉर्मल पे, कलर सेट है वाइट पर। मैं इसकी ओपेसिटी सेट कर देता हूँ 30 पर और जो साइज़ है वो हम लोग कम ज़्यादा करके इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। एंड बूम, हमारा जो ग्लास मॉर्फिज्म लुक है वो रेडी हो चुका है। अब आप लोग जिस भी तरीके से चाहो बैकग्राउंड में you know colours ले सकते हो और आपको जो भी टेक्स्ट ऐड करना है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर कुछ टेक्स्ट ऐड किया था लास्ट एग्जांपल में जो मैंने पहले दिखाया था, बस सिंपल सा टेक्स्ट यूज़ करके हमने ग्लास मॉर्फिज्म लिखा है, एक वेदर आइकन ऐड किया है और एक काइंड ऑफ अ वेदर का ग्लास मॉर्फिज्म सा एक टैब बना दिया है। So that is how you can create all these 5 design inside of Photoshop. So that is a wrap guys. I hope आप लोगों को आज का ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि कौन सी टेक्निक या कौन सा डिज़ाइन आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में, और जाने से पहले मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। मेरे इंस्टाग्राम हैंडल्स है Dope Motions और Nikhil Pawar. मैंने लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.